Hello guys, Kavita Devi kitchen official में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं श्रीखंड की रेसिपी लेके आई हूँ, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। श्रीखंड बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक किलो दूध से घर में ही दही जमाया है। तो चलिए अब हम इसे छान लेते हैं। तो सबसे पहले हम एक कपड़ा लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सूती का कपड़ा लिया है, देखिए काफ़ी ये पतला है। तो अब हम इसमें दही को डालेंगे। यहाँ पे मैंने सभी दही को डाल लिया है। इस तरह से देखिए हम चारों तरफ से कपड़े को पकड़ते हुए इसे उठाएंगे। तो कपड़े को इस तरह से हम पकड़ लेंगे और देखिए इसमें दही में से हमें सभी पानी को निकालना है। तो इस तरह से थोड़ा सा प्रेस कर लेती हूँ मैं और इसे बांध के किसी भी ऊंचे स्थान पे हम बांध देंगे, जिससे कि दही में से सारा पानी निकल जाए। तो यहाँ पे देखिए मिनिमम दो घंटा हो गया है और दही में से जो है सारा पानी निकल गया है। तो अब मैं एक बाउल में इसे निकाल लेती हूँ। ये मेरा घर का दही है तो इसलिए ये क्रीमी सा दही है, देख सकते हैं आप। तो यहाँ पे आप यदि बाहर का दही यूज़ कर रहे हैं तो इसमें थोड़ी सी मलाई घर की डाल सकते हैं फेंट के। तो अब हम इसे चम्मच से अच्छे से फेंटेंगे, इसे क्रीमी सा टेक्सचर देना है। देख सकते हैं आप, अच्छे से हमें मिलाना है जिससे कि दही बिल्कुल स्मूथ हो जाए। तो देखिए ये हो गया है, तीन से चार मिनट इसे फेंटा है। तो चलिए अब हम इसमें शुगर डाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन चम्मच डाला है, इसे मैंने मिक्सी जार में पीस लिया है। उसके बाद अब हम थोड़ा सा इसमें इलायची डालेंगे। तो ilayachi powder मैंने यहाँ पे आधा चम्मच डाला है। थोड़े से ड्राई फ्रूट डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने काजू और बादाम डाला है। अब हम इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और एक बात ज़रूर याद रखिएगा कि हमें एकदम ताज़ा दही यूज़ करना है श्रीखंड बनाने के लिए, तो जिससे बहुत ही tasty हमारा जो है श्रीखंड बनेगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने फ्रूट कलर थोड़ा सा लिया है। यदि आपके पास केसर हो तो आप केसर भी दूध में भिगो के इसमें डाल सकते हैं, जिससे कि बहुत ही अच्छा श्रीखंड का लुक आएगा। देख सकते हैं आप कितना सुंदर इसका कलर जो है दिख रहा है। तो देखिए कितना क्रीमी सा श्रीखंड बन के तैयार है, बहुत ही जल्दी ये बन जाता है। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो कटोरी ली है, इसमें अब हम सर्व करेंगे। इसे सर्व करने से पहले मैंने इसे दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। तो देखिए इसे अब मैं सर्व करके दिखाती हूँ कितना ही सुंदर इसका लुक आया है और खाने में भी बहुत tasty लगता है। थोड़े से यहाँ पे मैंने ड्राई फ्रूट लिए हैं, तो बादाम पहले सबसे मैंने डाला है, फिर पिस्ता, और यहाँ पे कुछ मैंने काजू के टुकड़े लिए हैं, तो ऊपर से मैं ये गार्निश कर लेती हूँ। तो देख सकते हैं आप कितना सुंदर लग रहा है। तो एक बार बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी। और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।